हेलो फ्रेंड्स, होपफुली आप सभी लोग अच्छे होंगे। सो, इस वीडियो में हम स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे। और मैंने आपको जब वीडियो आ, मैं आइसोमॉर्फिज्म टॉपिक स्टार्ट कर रहा था तो भी मैंने आपको बोला था कि जब दो ग्रुप्स आइसोमॉर्फिक होते हैं ना, ठीक है, तो वो क्या करते हैं, स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टीज़ को शेयर करते हैं। तो आपको ये जो पर्टिकुलर टॉपिक है ना, स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टी, आपके लिए अगर आप जैम का प्रिपरेशन कर रहे हैं, नेट गेट का टारगेट है आपका, तो स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टी या फिर इवन कोई एंट्रेंस देना है एमएससी का, तो फिर समझ लीजिए कि स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टीज़ बड़ा यूजफुल होती हैं। कभी-कभी क्वेश्चंस में दे देते हैं ना कि which of following groups can not be isomorphic, चार ऑप्शंस दे दिए, ग्रुप का पेयर बना दिया, तो वहाँ पे ऑप्शन कट करने में ये स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टीज जो है ना बड़ा यूजफुल होती हैं। ठीक, तो स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टीज क्या है, पहले इसको कुछ मैंने लिखा है यहाँ पे। जैसे मैं बोलूं ग्रुप is cyclic, ठीक है ना, तो अगर दो ग्रुप्स आइसोमॉर्फिक होंगे ना, उसमें से अगर एक ग्रुप साइक्लिक है तो गारंटी है कि दूसरा भी साइक्लिक होगा। ठीक, अब एक साइक्लिक है दूसरा नॉन साइक्लिक है, तो ये कभी भी आइसोमॉर्फिक नहीं होंगे, इसका एप्लीकेशन ये है। तो साइक्लिक ग्रुप क्या है, स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टी है। तो जिन दो ग्रुप्स को आइसोमॉर्फिक दिखाना है, सबसे पहले टारगेट करिए कि क्या इसमें से कोई एक साइक्लिक है दूसरा नॉन साइक्लिक है। अगर ऐसा हुआ तो कभी भी आइसोमॉर्फिक नहीं होंगे। हाँ, अगर दोनों साइक्लिक हैं तो बिल्कुल हो सकता है कि वो आइसोमॉर्फिक हों। समझ में आ गया कि नहीं? लेकिन एक साइक्लिक एक नॉन साइक्लिक तुरंत बोलिए कभी भी ये आइसोमॉर्फिक नहीं हो सकते। उसी तरीके से ग्रुप अबेलियन है, ये भी क्या है, स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टी है। मतलब अगर दो ग्रुप्स आइसोमॉर्फिक हैं तो गारंटी है कि दोनों अबेलियन होंगे, उसमें से एक अबेलियन दूसरा नॉन अबेलियन, कभी भी आइसोमॉर्फिक नहीं हो सकते। ग्रुप का ऑर्डर भी क्या होता है, स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टी है, फाइनाइट हो या इनफाइनाइट, ये स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टी है। तो जब दो ग्रुप आइसोमॉर्फिक हैं, अगर एक फाइनाइट ग्रुप है, गारंटी है दूसरा भी फाइनाइट होगा। अगर आपको एक ग्रुप फाइनाइट ऑर्डर का दूसरा इनफाइनाइट ऑर्डर का देता है, कभी भी आइसोमॉर्फिक नहीं हो। यहाँ पे नंबर देखिए, ऑर्डर भी मैटर करता है, जो फोर्थ वाला वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आप देख लीजिएगा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, वेरीफाई करिएगा। जब दो आइसोमॉर्फिक ग्रुप्स लेंगे ना, वहां पे प्लीज आप वेरीफाई करिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। क्या है, कि अगर मैं बोलूँ ना दो ग्रुप्स आइसोमॉर्फिक हैं, अगर एक ग्रुप में फॉर एग्जांपल टू ऑर्डर का फोर एलिमेंट्स है ना, तो गारंटी है कि दूसरे ग्रुप में भी टू ऑर्डर के एग्जैक्टली फोर ही एलिमेंट्स होंगे। अब दो ग्रुप्स दिए, एक ग्रुप में टू ऑर्डर के फोर एलिमेंट्स हैं और दूसरे ग्रुप में टू ऑर्डर के केवल दो ही एलिमेंट्स हैं, कभी भी आइसोमॉर्फिक नहीं होंगे। पर्टिकुलर ऑर्डर के जितने एलिमेंट एक ग्रुप में होंगे ना, दूसरे ग्रुप में भी उतने होंगे। मैं समझा पाया कि नहीं? तो अब देखिए एप्लीकेशन, इसके एप्लीकेशन पे बात करता हूं। एक एक क्वेश्चन मैं आपसे बोलूंगा, मैं क्वेश्चन लिखते जाता हूं, आप बताते जाएंगे कि क्या ये आइसोमॉर्फिक होंगे। मैंने लिया Z4, ठीक, मैंने लिया Z4 और एक ग्रुप लिया V4, ठीक है ना, V4 clans 4 group. अब मैं आपसे पूछता हूं कि क्या ये दोनों ग्रुप्स आइसोमॉर्फिक होंगे? तो सबसे पहले देखिए चेक करने का, ये स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टी लगा के आप एग्जाम्स में अप्लाई करें, कैसे करेंगे? पहले ऑर्डर से स्टार्ट करिएगा। इसका ऑर्डर फोर है, इसका ऑर्डर फोर है, चलिए स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टी ये वाली शेयर हो रही है। उसके बाद आप जाइएगा कि अबेलियन, नॉन अबेलियन या फिर साइक्लिक पे। तो सबसे पहले साइक्लिक से स्टार्ट करिए। ये ग्रुप मेरा साइक्लिक है, ये ग्रुप साइक्लिक है, और V4 को मैं बार बार बताया था ये नॉन साइक्लिक है। अब याद रखिए मैंने क्या बोला था, अगर ये आइसोमॉर्फिक होते दोनों ग्रुप्स, तो अगर एक साइक्लिक है तो दूसरा भी साइक्लिक होना चाहिए। तो यहाँ पे मैं देख रहा हूं कि ये Z4 cyclic है और V4 cyclic नहीं है, ये केवल अबेलियन है। तो एक साइक्लिक है तो दूसरे को भी साइक्लिक होना पड़ेगा। तो that means आपका आंसर क्या आया यहाँ पे कि ये कभी भी आइसोमॉर्फिक नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि जो cyclic, being a cyclic group, ये स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टीज ये दोनों शेयर नहीं करते हैं। मैं समझा पाया कि नहीं? दूसरा एग्जाम्पल आपसे मैं बोलूं कि Z plus और Z4 plus, क्या ये ग्रुप्स आइसोमॉर्फिक होंगे? फिर से मैं बोलूंगा, जब भी हो कहां से स्टार्ट करना, ऑर्डर से। ये मेरा इनफाइनाइट ऑर्डर का है, ठीक, और ये मेरा फाइनाइट ऑर्डर, इसमें तो फोर ही एलिमेंट्स है ना। मैंने क्या बोला कि ऑर्डर ग्रुप का जो है वो भी क्या है, स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टी। तो कभी भी एक इनफाइनाइट ग्रुप किसी फाइनाइट ग्रुप के आइसोमॉर्फिक हो ही नहीं सकता, ठीक है। तो यहां पे ये भी क्या हो गया, आइसोमॉर्फिक नहीं होंगे।
मैं समझा पाया कि नहीं फ्रेंड्स, प्लीज बोलिएगा। एक और एग्जाम्पल, अब अपने से वीडियो को पॉज करके आप बताएंगे मुझे। मैंने इधर ले लिया जेड सिक्स, ठीक है ना, जेड सिक्स, और इधर ले लिया मैंने एस थ्री, ठीक है ना, S three binary operation composition होता है, सिमेट्रिक ग्रुप। क्या ये दोनों आइसोमॉर्फिक होंगे? प्लीज बोलिएगा। प्लीज वीडियो को पॉज करके अपने से आप सॉल्व करने की कोशिश करें। तो ध्यान दीजिए फ्रेंड्स, ऑर्डर तो सेम है, यहाँ पे भी मैं जैसे बोला कि दोनों फाइनाइट है या इनफाइनाइट, तो दोनों फाइनाइट ग्रुप से सेम ऑर्डर के चलेगा। लेकिन ये मेरा ग्रुप जो है साइक्लिक है, और ये मेरा ग्रुप जो है साइक्लिक तो छोड़िए, ये नॉन अबेलियन है, ये तो अबेलियन भी नहीं है। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये दोनों आइसोमॉर्फिक नहीं होंगे। मैं समझा पाया कि नहीं फ्रेंड्स, प्लीज बोलिएगा, ठीक है। अब कुछ एग्जांपल्स और यहीं पे, जैसे मैं बोलूं कि फोर्थ रूट ऑफ यूनिटी वाला जो ग्रुप था ना, वन माइनस वन आई और माइनस आई, ठीक है। तो मैं आपसे बोलूं कि ये ग्रुप मल्टीप्लिकेशन के रिस्पेक्ट में क्या आइसोमॉर्फिक होगा इसके, जेड फोर के, ठीक, आइसोमॉर्फिक होगा क्या जेड फोर के। तो ध्यान दीजिएगा, ये ग्रुप फोर्थ ऑर्डर का है, ये भी फोर ऑर्डर का ऑर्डर हो गया। ये ग्रुप मेरी देखिए साइक्लिक है, ये भी मेरा क्या है, साइक्लिक है, ठीक है। ये ग्रुप साइक्लिक है और ये भी ग्रुप क्या है, साइक्लिक है, ठीक। तो यहां से आप बस इतना प्रेडिक्ट करेंगे, अगर नहीं होंगे तुरंत बोलिए नहीं होंगे स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टी लगा के, लेकिन अगर स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करती हैं, ठीक है ना, तो आप थोड़ा सा पॉज करके इसको प्रूव करना पड़ेगा एग्जाम में। बट थ्योरम है कि कोई भी अगर साइक्लिक ग्रुप है ना इनफाइनाइट ऑर्डर का, तो वो जेड प्लस के आइसोमॉर्फिक होगा, और कोई अगर फाइनाइट ग्रुप है साइक्लिक है तो वो किसके आइसोमॉर्फिक होगा, जेड फोर के। मैं फिर से इनफाइनाइट साइक्लिक ग्रुप जेड के आइसोमॉर्फिक, जेड प्लस मैं बोल रहा हूं, मतलब सेट ऑफ इंटीजर्स के आइसोमॉर्फिक होगा, और कोई भी फाइनाइट ग्रुप जो है जेड एन, एन ऑर्डर का है तो जेड एन के आइसोमॉर्फिक होगा। तो ये दोनों आइसोमॉर्फिक होते हैं, ये रिजल्ट मैं बता दिया, इस रिजल्ट से आप बता सकते हैं। तो ये इस पार्ट पे तो आप जितना पढ़ेंगे, बहुत सारे रिजल्ट्स हैं, गैलियन की बुक पढ़िए, तो ये सब चीज़ें इधर वाले पोर्शन आइसोमॉर्फिक, आइसोमॉर्फिक वाले रिजल्ट तो आप पढ़ेंगे। मैं इसमें इंटरेस्टेड हूँ कि देख के आप बता सकते हैं कि ये गिवन पेयर ऑफ ग्रुप्स में कौन कौन ग्रुप्स जो है ना आइसोमॉर्फिक नहीं होंगे। कौन नहीं होंगे? जो स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टीज शेयर न करें ना। स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टीज अगर शेयर नहीं करते तो कभी भी आइसोमॉर्फिक नहीं होंगे। ये एग्जांपल्स के थ्रू मैंने आपको बताया। जैम नेट गेट वाले जो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स हैं जो देख रहे होंगे, आपको इसका इंपॉर्टेंस समझ में आ रहा होगा अब। तो इस वीडियो को मैं यहीं पे फिनिश करूंगा, ठीक है ना। बस एक मेरा ये मोटिव था कि इसको बता के रखूं क्योंकि मेरा फेवरेट टॉपिक है, ठीक है ना। आ, अगर मैं एल्जेब्रा की बात बोलूं तो आइसोमॉर्फिज्म बहुत मेरा फेवरेट टॉपिक है क्योंकि इससे बहुत सारी चीज़ें आपको पता चलती हैं दो ग्रुप्स के इंटरनल स्ट्रक्चर्स के बारे में। अब अभी बच्चे हैं जो लोग अभी NEP 3rd sem में हैं तो मे बी आप अभी सीख रहे हैं, बट जो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स पढ़ चुके हैं, पास आउट हैं, जो नेट वगैरह के प्रिपरेशन कर रहे हैं, वो इसका इंपॉर्टेंस समझ रहे होंगे। नेट गेट के क्वेश्चंस कैसे हम लोग आइसोमॉर्फिज्म का कॉन्सेप्ट यूज करके करते हैं। एनीवेज, अब आपको जब भी सर्च करना है स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टीज, कुछ जैसे नॉन स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टीज होती हैं उनका कोई मीनिंग भी नहीं है अप्ली, जैसे यहाँ पे जो अप्लाई कर रहा हूँ, जैसे एलिमेंट्स का नेम, ये नॉन स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टी है। किसी ग्रुप में आइडेंटिटी ई हो सकता है, किसी ग्रुप में आइडेंटिटी ई डैश। नाम जो है मैं अलग-अलग बुला रहा हूँ लेकिन काम एक ही है, दोनों आइडेंटिटीज है। तो ये नॉन स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टीज है, नेम ऑफ एलिमेंट्स, ठीक है ना। तो इस तरह से बहुत सारे, अ, नॉन स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टीज होती हैं, उस पर मैं नहीं जाऊंगा। मेरा जो मेन मोटिव था स्ट्रक्चरल प्रॉपर्टीज और उसका एप्लीकेशन, इस वीडियो में मैंने इस पे फोकस किया। अब आपका सिलेबस ऑलमोस्ट मैं ख़त्म कर चुका हूं एल्जेब्रा का, NEP 3rd sem का। क्यों? क्योंकि इसमें अब एक दो थ्योरम्स हैं, अ, आइसोमॉर्फिज्म थ्योरम्स, उनको मैं कोशिश करूंगा कि बता दूं। और उसके बाद आपका सिलेबस है रिंग थ्योरी। तो रिंग थ्योरी मैं नहीं पढ़ाऊंगा क्योंकि रिंग थ्योरी पे मैंने अलग से ऑलरेडी मैंने जब चैनल बनाया था तभी का एक लेवल का वीडियो मैंने रिंग थ्योरी पे मैं बना चुका हूँ, ठीक है ना। तो रिंग थ्योरी पे आप वो पुरानी प्लेलिस्ट में जाके क्वालिटी वीडियोस पड़ी हुई हैं, उसमें तो एक्सटेंशन फील्ड तक है आपका, एमएससी तक का मैं बना रखा हूँ, तो आप वहाँ से जाके देखेंगे। तो एनईपी का अब एक दो टॉपिक रह गए, हालांकि ख़त्म हो गया, मैं छोड़ भी सकता हूँ क्योंकि वो थ्योरम्स है ना, आइसोमॉर्फिज्म थ्योरम्स, उनको हम बाद में करेंगे, मतलब नेक्स्ट वीडियो में मैं करके ये फिनिश कर देता हूँ, फिर हम आगे करेंगे नेक्स्ट सेमेस्टर की तरफ कोई टॉपिक स्टार्ट करेंगे, पेपर उसको करेंगे। अगर मेरा एफर्ट आपके पास पहुंच पाया है तो एक ही चीज़ मैं आपसे बोलता हूँ, मेरा एफर्ट अगर पहुंच रहा है, आपको बेनिफिट पहुंच रहा है, तो मेरा बस एक मोटिव है, मास में लोगों के पास क्वालिटी वीडियोस पहुंचाना, starting from class 6 to लेके मास्टर डिग्री तक, यही मेरा मोटिव है। थोड़ा बहुत मैथ्स आता है, मैं शेयर करना चाहता हूं, इसमें आप पार्टिसिपेंट बने। सिंपली आपको जब भी वीडियोज अच्छी लगे लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, कमेंट सेक्शन में कमेंट के थ्रू।
अप्रिसिएट करना ना भूलें, ठीक है। सो इन बातों के साथ ये वीडियो फिनिश करता हूँ। बस एक दो टॉपिक रह गए हैं, रिंग, सॉरी रिंग बोल रहा हूँ, आइसोमॉर्फिज्म थ्योरम्स एक मतलब दो तीन हैं बेसिकली। तो फर्स्ट आइसोमॉर्फिज्म थ्योरम बड़ा इंटरेस्टिंग है, इंपॉर्टेंट है, उसी को हम करेंगे। सो नेक्स्ट वीडियो में आइसोमॉर्फिज्म थ्योरम का स्टेटमेंट्स, उसका एप्लीकेशन वगैरह मैं बता के फिनिश करूंगा। तब तक अपना ख्याल रखें, पढ़ाई करते रहें। Thank you, thank you so much friends for watching my videos.